क्या दिव्यांका त्रिपाठी बॉलिवुड मूवीज में आने वली हैं? यदि हाँ तो कौन सी मूवी में? जानने के लिए देखते रहें दोस्तों ये पूरी वीडियो टीवी एक्ट्रेस मौनी रोइ, जल्द ही बॉलिवुड में खिलाडी कुमार यानी अक्शे कुमार के साथ फिल्म गौल्ड में डेब्यू करने वली हैं मोनी रोइ अपनी इस फिल्म को लेकर काफ़ी एक्साइट भी है मोनी के बाद अब एको टीवी एक्ट्रेस ने अक्षे कुमार की हिरोईन बनने की इच्छा जायर किया जी हाँ दोस्तों ये हैं मोहबतें और बनू में तेरी धुलहन जैसे टीवी सीरियल में नज़र आ चुकी एक्ट्रेस दिव्यांका त्रिपाठी ने अक्षे कुमार की हिरोईन और उनकी फिल्म से बोलिवुड में एंट्री लेने की इच्छा जायर किया इस बात का खुलासा खुद दिव्यांका त्रिपाठी ने एक अकबार से बात करते हुए किया है उन्होंने बताया कि अगर वो कभी फिल्म करेंगी तो अक्षे कुमार के साथ करना पसंद करेंगी दिव्यांका त्रिपाठी ने फिल्मों में अपने काम को लेकर भी बात की उन्होंने का मुझे एक फिल्म का ओफर आया था लेकिन मैं उस समय टीवी सीरियल में काम कर रही थी टीवी ने मुझे बहुत कुछ दियाए इसलिए एक फिल्म की वज़ा से मैंने रिस्क लेना ठीक नहीं समझा लेकिन अब फिल्मों में काम को लेकर दिव्यांका ने कहा आये कि वो फिल्म में चैलेंजिंग रोल करना चाहेंगी दिव्यांका थिरिपाटी से जब पूछा गया कि वो बॉलिवुड में किस एक्टर के साथ काम करना चाहती है तो उन्होंने अक्षे कुमार का नाम बताया। दिव्यांका ने कहा मैं खुद को अक्षे कुमार की हिरोईन के तोर पर देखती हूँ, मुझे अक्षे कुमार की सबी फिल्म में काफी पसंद है। दोस्तों मोनी रोई के अलावा कुमकुम भागय सीरियल की अक्ट्रेस मुरिनाल ठाकूर भी रितिक रोशन की अपकमिंग फिल्म सूपर थर्टी से बोलिवुड में डेब्यू कर रही है। वही मोनी रोई अक्षे कुमार की फिल्म गोल्ड के अलावा, रनबीर कपूर, अलयभट और अमिताब बच्चन स्टारर फिल्म ब्रहमास्तर में भी नजर आएंगी। मोनी रोई की फिल्म गोल्ड इस साल 15 अगस्त को रिलीज होगी। तो दोस्तों आप बताओ कि आप किस टीवी एक्टरस को बोलीवुड में देखने के लिए सबसे जादा एक्साइटिर है। आप अपनी राय नीचे कमेंट सेक्षिन में जरूर शेयर करें। और वीडियो पसंद आईए तो लाइक करना ना भूले। और अभी तक अगर आपने बोलीवुड टोक को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज सबस्क्राइब कर लें और वो बेल आइकन भी प्रेस कर देता कि आप आने वाली वीडियो के नॉटिफिकेशन्स पासकें। तो फिलाली वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।